Intelligence test के इस लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं direction sense को। अब ये direction sense के कुछ कंसेप्ट हैं जो आपको समझाऊंगा। 10 MCQs में आपने समझने हैं उसके कंसेप्ट, और इसमें कुछ मैथ का इस्तेमाल भी होता है, कुछ फार्मूले का इस्तेमाल होता है, वो भी आपने इसमें सीखना है। बहुत ही ईजी है, आसान तरीके से आपको समझाऊंगा, आपके तमाम कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। प्रैक्टिस के लिए बाकी आपको MCQs मिल जाएंगी हमारी वेबसाइट पर। इससे पहले हम इंटेलिजेंस के कुछ लेक्चर पढ़ चुके हैं जिनमें हमने पढ़ा था इंट्रोडक्शन, उसके बाद हमने नंबर सीरीज को पढ़ा, फिर लेटर सीरीज को, फिर क्लासिफिकेशन को, फिर एनालॉजी, फिर ब्लड रिलेशन और coding decoding and jumble spelling को। और आज हमारा रहेगा टॉपिक direction sense. इसके अलावा हमारा आखिरी बनता है नॉन वर्बल का, जो कि एक ही वीडियो बनेगी। तो इसी के साथ हम अपने direction sense को शुरू करेंगे। अब यहाँ पे थोड़ी सी बातें मेरी याद रखनी है, ये थोड़े से दो मिनट आपके लिए बहुत कीमती हैं। इसमें कुछ कॉन्सेप्ट बताऊँगा, वो आपने जहन नशीन कर लेने हैं, उसके बाद हम सवाल को आगे करेंगे। सबसे पहले आपने direction कैसे लिखनी, जब भी आपसे सवाल पूछे जाएंगे direction sense के, उसमें आपको सिमतों के अंदर घुमाया जाएगा। जो हमारे सिमतें होती हैं उसमें आपको घुमाया जाएगा कि बताएं इसकी direction क्या है, इसके किलोमीटर कितने हैं। तो ये सब कुछ यहाँ पर हम पढ़ेंगे एग्जाम्पल के साथ। फिलहाल जहन में ये रखना, जब भी इस तरह का सवाल आएगा तो आपने क्या करना है, अपनी सिमतें ड्रॉ कर लेनी है। आपकी जो वहाँ पर आपको व्हाइट बोर्ड छोटा सा मिलेगा या अपनी रोल नंबर स्लिप आपके पास होगी, वहाँ पर आप उसकी बैक पर सिमतें ड्रॉ कर लेनी है। वो भी इस तरह से करनी है कि ये जो हमारे पास नज़र आ रहा है आपको यहाँ पर ये वाला, इस तरह से आप उसको पेपर पर कर लेंगे। और यहाँ पर ऊपर होना चाहिए आपके पास नॉर्थ, फिर यहाँ पर होना क्या चाहिए, साउथ होना चाहिए, फिर वेस्ट और ईस्ट। ये बिल्कुल पॉइंट भी ऐसे ही हो, ऐसा ना हो कि नॉर्थ नीचे हो साउथ ऊपर हो, तो इस तरह आपके सवालात नहीं होंगे। ये स्टैंडर्ड तरीका है सिमतों को लिखने का। अब इसको याद कैसे करते हैं, इसका शार्ट बताता हूँ आपको। यहाँ पर इसको हम एन ई एस और इस तरह से डब्ल्यू के साथ याद कर सकते हैं। इसका मतलब क्या बनता है देखें तो, अगर हम यहाँ पर है नॉट ईट, इसी तरह से मैं एक शॉर्ट वर्ड बता रहा हूँ आपको ताकि आप इसको याद कर सकें। नॉट ईट और एस से हम कह सकते हैं समवन, और वी से डब्ल्यू से कह लें वेफर। वेफर पता है ना, ये बचपन में खाते थे हम, ठीक है। तो not eat someone wafer, किसी का वेफर मत खाओ। तो इसको तरीका यही होगा, हम नॉर्थ एन से हमारा नॉर्थ से क्या बन जाएगा नॉर्थ, इस तरह से ईस्ट, फिर इस तरह से समवन से एस से साउथ बन जाएगा, और डब वेफर से क्या बन जाएगा वेस्ट बन जाएगा। ये तरीका है, क्योंकि बच्चे फिर क्या करते हैं, कभी वेस्ट को इधर लिख देंगे, फिर ईस्ट को अपना नॉर्थ को यहाँ लिख देंगे, फिर प्रॉब्लम पैदा होगी, फिर आपको सवाल जो है ना गलत हो जाएगा। इसलिए इसको आप जिस कंसेप्ट याद करो वो आपके ऊपर डिपेंड कर, इस तरह याद नहीं होता तो ये तो वैसे सिंपल सी बात है, नॉर्थ ईस्ट साउथ, इस तरह से आप इसको याद कर सकते हैं कि नॉर्थ और साउथ किस कहाँ कौन सी direction में है। तो इसको याद करने के बहुत से तरीके हैं।
जो करना चाहो, कितनी कोई बड़ी बात नहीं बता रहा, बहुत direction आसान है, नॉर्थ और साउथ और फिर यहाँ से क्या जाएगा, वेस्ट और ईस्ट हो जाएगा। तो ये आपने याद रखने के हमने लिखना कैसे है इसको। उसके बाद यहाँ पर एक और बात रखनी, अगर हमारे पास सवाल आएंगे कुछ इस तरह से कि जो direction है, अगर बंदा अपने पाँव पर ठहरा हुआ है, वो कहेंगे कि a man stands with his foot, ठीक है, तो फीट या फुट, ठीक है, अगर उसके साथ ठहरा हुआ है तो फिर क्या मतलब है, यहाँ पर आपने याद रखना है कि अगर वो अपने पाँव पर ठहरा हुआ है तो उसका मिसाल के तौर पर ये इसका राइट हैंड है और ये इसका क्या है, लेफ्ट हैंड है। बाज़ औक़ात सवाल कैसे आएगा कि एक बंदा है जो अपने हेड के ऊपर ठहरा हुआ है, अपने हेड पे उलट ठहरा हुआ है, ठीक है, तो इस तरह से सवाल पूछेंगे तब ये कि आप जिस तरह के यहाँ पर ये क्या है, हेड पे ठहरा हुआ है, ये किस पे ठहरा हुआ है, पाँव पे ठहरा हुआ है। अब अगर ऐसा होगा, एक बंदा जब उसका जो है ना direction सेम थी फेस की, इसकी भी इसकी, ठीक है, अगर ये उलट हो जाए तो इसका जो राइट है हैंड है, लेफ्ट हैंड है, इसकी जो पोजीशन है वो भी उलट हो जाएंगी। कैसे हो जाएंगी, मिसाल के तौर पर इनको मैं यहाँ पर रखता हूँ तो यहाँ पर देखें ये जो बंदा है पाँव के साथ ठहरा हुआ है और ये किसके साथ ठहरा हुआ है, हेड के साथ ठहरा हुआ है, उलट ठहरा हुआ है, ठीक है। अगर ऐसा है, ये ज़मीन है, याद रखना ये ज़मीन है, ठीक है, ऊपर सारा खला है। अब यहाँ पर है तो फिर देखें इसके राइट की जो हैंड है इसकी पोजीशन कहाँ पर है, वेस्ट की जानिब है, और लेफ्ट की किस जानिब है, ईस्ट की जानिब। यहाँ पर अगर इसको देखा ये उलट हो गया, वही बंदा है, सेम हाथ सारा कुछ वही है, ठीक है। तो इस सूरत में क्या हुआ कि इसके राइट जो इसका राइट हैंड है, ये आर किसका मतलब है, राइट हैंड, एल से मुराद क्या है, लेफ्ट हैंड, ठीक है। इसका जो राइट हैंड है उसकी direction कहाँ है, ईस्ट होगी। आप गौर से देखें इस बंदे का जब ये सीधा था इसकी direction क्या हो गई थी, वेस्ट हो गई थी, और यहाँ पर क्या हो गई है, इसकी ईस्ट हो गई है। तो फिर क्या मतलब है कि जब बंदा उलट हो जाएगा तो उसके जो हैंड की पोजीशन है वो भी क्या हो जाएंगी, उलट हो जाएंगे, उसके उलट हो जाएंगे बिल्कुल, ठीक है। तो ये बेहतर आपने याद रखना है कि इस तरह से भी हमारे पास जो है ना सवाल आ सकते हैं। इसमें भी आपने क्या करते हैं, बंदा जब उलट होता है फिर बंदे उसको ना राइट ही लगा देते हैं, मतलब उसकी पोजिशन चेंज नहीं करते हैं, उसकी पोजिशन उलट रखनी है आपने। जो दूसरी बात याद रखनी है वो है घड़ी। आपने घड़ी के कंसेप्ट को रखना है जहन में, क्योंकि इस तरह के सवालात भी उसमें आते हैं direction sense में। अब घड़ी में क्या होता है, हमारे पास तीन सुई होती हैं, जिसको हमारे पास घंटे की, उसके बाद मिनट की, फिर किसकी होती है, सेकंड की, जो बड़ी बड़ी होती है, पतली भी होती है, ठीक है। इसी तरह से इंग्लिश में हम क्या कहते हैं, इसको बोलते हैं और हैंड, याद रखना है, और हैंड बोलते हैं इसको, और इसको क्या बोलते हैं, मिनट हैंड, इसको बोलते हैं से, अपना सेकंड हैंड, ठीक है। अब इसमें क्या मतलब है कि अब ये तीन सुइयां आपने जहन में रखनी है। उसके बाद जो अहम बात है वो ये है, आपको टाइमिंग याद होनी चाहिए कि टाइमिंग हमारे पास कौन कौन सी है। तीन इसमें अहम पॉइंट होते हैं। इसमें जब इस तरह से हमारे पास सुई हो, मिसाल के तौर पर ये देख रहे हैं हम, इसको मैं देता हूँ, ये हमारे पास होगी घंटे वाली सुई और ये हमारे पास होगी मिनट वाली सुई, ठीक है। तो ऐसी सूरत में क्या है, अगर इसको हम क्या पढ़ते हैं, उर्दू में पढ़ते हैं सवा एक लगेंगे, इंग्लिश में इसको क्या पढ़ेंगे, इसको हम पढ़ेंगे कि हमारे पास ये जो है ना वन और, और यहाँ पर जो है ना इसको हम क्या पढ़ते हैं, जब पंद्रह मिनट हो जाए इसको पढ़ते हैं हम क्वार्टर पास्ट पढ़ते हैं, क्वार्टर पास्ट।
क्या मतलब समझ आया कि यहाँ जब इस तरह से हो जाए हमारे पास, इसको हम क्या पढ़ेंगे, क्वार्टर पास्ट पढ़ेंगे। इसको मैं शॉर्ट लेता हूँ क्यू पी, ठीक है। इसी तरह से हमारे पास अगर ये हो जाए, इसको हम क्या बोलते हैं, हाफ पास्ट, ठीक है, आधा टाइम मतलब गुजर, गुजर चुका है। इस तरह से अगर हमारे पास ये हो जाए, इसको हम पढ़ते हैं क्वार्टर टू। ये बड़ा अहम है, अक्सर आता है कंफ्यूज करने के लिए, क्यों आता है बताता हूँ यहाँ पर कि क्वार्टर टू इसको क्यों पढ़ते हैं। अब देखें ये जो है ना, इसको भी तो हम क्वार्टर पास्ट ही पढ़ रहे हैं, इसको क्या पढ़ रहे हैं, क्वार्टर पास्ट पढ़ रहे हैं, ये भी तो क्वार्टर है ना। देखें अब याद रखना कि क्वार्टर पास्ट का मतलब है सवा एक का टाइम हो गया, ठीक है। सवा एक हो दो हो वो तो जिस पर सुई होगी वही टाइम होगा, ठीक है। लेकिन अगर 45 पर सुई हमारी अटकी हो, कौन सी मिनट वाली सुई अगर अटकी हो तो हमारे पास टाइम कौन सा होगा, क्वार्टर टू का होगा। क्वार्टर टू और इसमें क्या फ़र्क है, इसमें फ़र्क यह है कि जब हमारे पास हम उसको उर्दू में देखें तो जब हम कहते हैं कि पौने दो हो गए हैं, पौने तीन हो गए हैं, पौने चार हो गए हैं, तो इसका मतलब क्या होता है कि अभी तीन पूरे नहीं हुए, पंद्रह मिनट उसको दे रहे हैं। पौने दो, पौने तीन का मतलब यही बनता है ना, पौने दो का मतलब क्या बनेगा कि दो अभी पूरे नहीं हुए, इसको पंद्रह मिनट दे रहा है, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, क्वार्टर टू बोलते हैं। जब कोई पूरा टाइम हो जाए, मतलब सवा एक हो गया, सवा दो हो गया, उसका हम क्या बोलेंगे, क्वार्टर पास्ट हो, क्वार्टर पास्ट हो गया, ठीक है। मतलब इसका सिंपल सी बात है, ठीक है। और ये डेढ़ हो जाए तो उसका हम क्या बोलेंगे, हाफ पास्ट हो गया। तो ये तीन अहम है और सबसे अहम है क्वार्टर टू वाला, ठीक है। तो तीसरी बात आपने जहन में ये रखनी है, पैथागोरस थ्योरम, या इसको पैथागोरियन थ्योरम भी कहते हैं। उर्दू में बोला जाए तो इसे बोलते हैं मसला फीसागोरस। ये छोटी क्लास में अपना पढ़ा, तकरीबन आठवीं में पढ़ा था या दसवीं में भी पढ़ा होगा आपने पैथागोरस थ्योरम को। आगे एजुकेशन की है मैथ के साथ तो ये बहुत अच्छी तरीके से आपने पढ़ लिया होगा। अब इसमें जो अहम बात है वो ये है कि हमारे पास वहाँ पर जो है ना मुसल्लस बनेगी। मुसल्लस किसे बोलते हैं, ट्राई एंगल को बोलते हैं। तीन कोने वाली जो हमारे पास शेप होती है जो कि आपको यहाँ पर नज़र आ रही हैं दो, ठीक है, इसे क्या बोलते हैं, मुसल्लस बोलते हैं या ट्राई एंगल। जब हम इसको सॉल्व करेंगे उसमें क्या होगा कि हमारे पास वो दो दो जो साइड हैं इसकी, उसकी हमें कीमत दे देगा, फिर कहेगा तीसरी बताएं इसमें कौन सी बनती है। तो ये हमें जो एग्जाम्पल होंगी वहाँ पर हम पचला, लेकिन यहाँ पर जो बात याद करनी है वो याद करनी है कि मुसल्लस में हमारे पास तीन चीज़ें होती हैं। कौन कौन सी होती है यहाँ पर गौर से कर देखें। एक होता है हमारे पास इस तरह से, इसे हम बोलते हैं इंग्लिश में हाइपोटीनियस, उर्दू में बोलते हैं इसको वत्र या वित्र बोलते हैं, ठीक है। इस तरह से एक हमारे पास होता है कायदा, कायदा कहते हैं बेस को इंग्लिश में, ठीक है, और ये सीधा होता है बिल्कुल। तीसरी जो हमारा चीज़ होती है इसमें होती है परपेंडिकुलर, इसको हम बोलते हैं अमूद, हाइट, एक ही चीज़ है, ठीक है। अब क्या मतलब है इसको, अगर नाम याद नहीं होता तो इसको क्या करना है आपने ये देखना है कि जो चीज़ हमारे पास तिरछी हो, इस तरह से तिरछी हो तो वो हमारे पास क्या बन जाएगी, हमारा वित्र बन जाएगी या हाइपोटीनियस बन जाएगी। इस तरह से हमारे पास जो चीज़ सीधी खड़ी हो तो हमारे पास क्या बन जाएगी, परपेंडिकुलर, और जो बिल्कुल बिछी हुई हो, बिल्कुल सीधी ज़मीन के साथ लगी वो हमारे पास क्या होगी, बेस होगी या कायदा होगा, ठीक है। लेकिन ये मुसल्लस लाजमी है कि सीधी आ जाए, ट्राई एंगल लाजमी नहीं है कि सीधी आ जाए, ये उलट भी आ सकती है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये जो है ना अब ये थोड़ी सी उलट होगी, इसमें भी हमें कैसे पता चलेगा, ये जो हमारे पास इस तरह से आ रहा है, मैंने बताया ना कि तिरछा आ रहा है, ठीक है, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, हाइपोटेनस बन जाएगा, वित्र बन जाएगा, ठीक है। और ये हमारे पास सीधा ठहरा हुआ है तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, अमूद, हाइट, परपेंडिकुलर, एक ही चीज़ है, ठीक है। और इसी तरह से हमारे पास बेस जो है ना बिल्कुल ऐसे लगी होती है, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, कायदा हो जाएगा, बेस हो जाएगा। अब इसका फार्मूला आपने याद रखना, ये चीज़ें आपको पता चल चुकी हैं। अब फार्मूला याद करने क्यों करेंगे, क्योंकि हमारे पास क्या होगा कि वो ये वाला जो है ना हिस्सा नहीं देगा, हमें कहेगा कि ये दो चीज़ें आपके पास हैं तो तीसरा खुद मालूम करें। इस तरह से हमें फार्मूला याद करना पड़ेगा। और फार्मूला याद करने के लिए आपको क्या करना है, जिस तरह याद करो आपकी मर्जी है। उर्दू में याद करो तो क्या हो जाएगा कि हाइपोटेनस का मतलब क्या बनता है, वत्र बनता है, और इसके बाद परपेंडिकुलर का मतलब आपको पता है अमूद बनता है, बेस। उर्दू में भी याद कर सकते हो कि वत्र का मुरब्बा बराबर है अमूद का मुरब्बा और कायदे का मुरब्बा। इंग्लिश में याद करोगे तो हाइपोटेनस का स्क्वायर ये वाला, ठीक है, और परपेंडिकुलर का स्क्वायर मुरब्बा, ठीक है, बेस का स्क्वायर, इसी तरह से। और इसको मजीद शार्ट याद करना तो क्या हो जाएगा हमारे पास, हाइपोटेनस को सिर्फ एच पढ़ो, एच का स्क्वायर, पी का स्क्वायर परपेंडिकुलर, बी का स्क्वायर, बेस का स्क्वायर, ठीक है। तो इस तरह से हम इसको शॉर्ट पढ़ के पढ़ के भी जो है इसको याद कर सकते हैं। और जो तीसरा एक और बात इसमें है वो ये है कि इसको जो है ना हम इसको मज़ीद भी शॉर्ट कर सकते हैं इस फार्मूले को। वो ये जो होता है कि यहाँ पर ये जो हमारे पास ये एच है इसको मैं सिंपल लिखता हूँ, ठीक है, और इसको मैं लिखता हूँ पी का स्क्वायर और ये हो जाएगा बी का स्क्वायर, इसका ले लेता हूँ जज़र। अब जज़र लेने से ये सिर्फ अब यहाँ पर ये मज़ीद शार्ट हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि जहाँ पर जो यहाँ पर अगर मैं इसका जज़र लेता हूँ, इसका भी क्या लेता हूँ, जज़र लेता हूँ, तो होता क्या है कि ये स्क्वायर इस जज़र के साथ क्या होता है, कैंसिल हो जाता है, कट जाता है, ठीक है। कट कट जाएगा तो फिर क्या होगा हमारे पास, जाहिर सी बात है जज़र मुरब्बा कैंसिल हो गया है, ये वाला स्क्वायर इसके साथ क्या हो जाएगा, कट जाता है, तो हमारे पास सिंपल एच बच जाता है। और यहाँ पर ये नहीं करता, क्यों नहीं करता? क्योंकि बीच में क्या आया हुआ है, प्लस आया हुआ है। अगर प्लस ना आया होता तो ये भी इसका स्क्वायर भी कट जाता है के साथ, लेकिन ऐसा नहीं है। फिर हमें क्या करना होगा, यहाँ पर कीमतें पुट करनी होगी और अपना आंसर निकाल लेना होगा। तो ये है हमारे पास पैथागोरस थ्योरम या पैथागोरियन थ्योरम। तो आपने इसको याद करना है, फार्मूला है, सिंपल सा फार्मूला है। यहाँ पर हाइपोटेनस का स्क्वायर, परपेंडिकुलर का बेस का स्क्वायर, ये चीज़ें आपको समझ आ चुकी हैं। और हमें भी हम जो है ना इसका स्टैंडर्ड फार्मूले को ही रखेंगे। तो मैं इसको डायरेक्ट नहीं पढ़ रहा, जज़र वाला नहीं पढ़ा रहा, क्योंकि बाज़ औक़ात क्या होता है कि हमें जो है ना कायदे की कीमत मालूम करनी पड़ जाती है, परपेंडिकुलर की मतलब बेस की मालूम करनी पड़ जाती है परपेंडिकुलर की, तो जज़र लगाना सही नहीं है। आप इसी फार्मूले को याद रखना है, H square is equal to P square plus B square, और इनके नाम भी याद रखने हैं। MCQs को आप डायरेक्ट जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन है वहाँ पर लिंक मौजूद है, वहाँ से भी ओपन कर सकते हैं। या फिर क्या करना है, यहाँ पर गूगल पे आने के बाद आपने लिखना है ilmi way, ilmi way dot com लिखेंगे तो आपको वेबसाइट, ये पहला तरीका बताया हुआ है, तो जल्दी जल्दी यहाँ पे क्या करना है, अपने वेबसाइट का नाम लिखना है ilmi way डॉट कॉम, फिर यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से वेबसाइट हमारी ओपन हो जाएगी। ओपन होने के बाद फिर आपने क्या करना है, Intelligence Test को ओपन कर लेना है। इस तरह से हमारे पास Intelligence Test आपको मिल जाएगा। इस Intelligence Test में हमने बाकी Lecture पढ़ लिए हैं, तो हमारा रहता है आज ये वाला direction sense test. Direction sense test को हमने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने ये 10 MCQs जो मैं आपको कंसेप्ट के लिए करा रहा हूँ, बाकी आपने खुद प्रैक्टिस करनी है। ये वाली Quiz जो आपको मिल जाएंगी यहाँ पर। सवाल में आपको कंफ्यूज करने के लिए direction को मजीद भी चेंज किया जा सकता है। वो कौन सी है मैं यहाँ पे ड्रॉ कर देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास कुछ direction को वो ऐसे भी बना सकते हैं जिसमें डबल डबल direction आपसे पूछी जाएगी। यहाँ पर जिस तरह के आपको नजर आ रहा है, इसको हम बोलते हैं नॉर्थ ईस्ट। अब इसको हम बोलते हैं साउथ ईस्ट। इसको क्यों बोलते हैं अभी बताता हूँ मैं आपको। इसको बोलते हैं वेस्ट साउथ, इसको बोलते हैं हम वेस्ट नॉर्थ या नॉर्थ वेस्ट, ठीक है। अब ये कुछ भी नहीं है, इसमें क्या होता है बाज़ औक़ात जो है ना आपको तिरछी वहाँ पर ड्रा करनी पड़ जाएगी। तिरछी में क्या होगा तो आपके पास ये हमारा नॉर्थ है और ये क्या है ईस्ट है। इसमें जो भी लाइंस ड्रा होंगी वो सारी किस में आएंगी, नॉर्थ ईस्ट में आएंगी। और ये है ईस्ट और ये क्या है साउथ। ईस्ट से लेकर साउथ तक जितनी भी लाइंस ड्रा होंगी वो सारी किस में आएंगी, ईस्ट साउथ में। इस तरह से डब्ल्यू यहाँ पे वेस्ट साउथ है, इस तरह से वेस्ट नॉर्थ है। अब ये नॉर्थ पहले आ जाए, वेस्ट बाद में आ जाए, वेस्ट पहले आ जाए, साउथ बाद में आ जाए, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। ये दोनों एक ही चीज़ होती है। साउथ को पहले आप लिख दें, वेस्ट को बाद में। लेकिन मसला यह है कि इस एरिया में आ रही है हमारे पास लाइन क्या आ रही है, इसके बीच के एरिया में आ रही है। ये बातें आपको समझ आ गई कि मजीद वो इस तरह से चार direction और भी निकाल सकता है। इसमें कंफ्यूज नहीं होना, बेसिक वही आपके पास ये चार ही हैं, चार इसी के अंदर से ही निकलेंगे जो बाकी निकलेंगे। अब पहला सवाल हमारे पास है, A man was facing east. He took three paces forward and turned right, walked another two paces and then turned right again. Took three paces and turned backward. Which direction was he last facing? अब इसके लिए आपने क्या करना है, एक अपने एरो को इस्तेमाल करना है। वहां पर आपने एरो के थ्रू ही इसको क्या करना है, बनाना है। एरो के याद रखना है, एरो का हमारे पास जो है ना, ये हमारे पास एरो है, ठीक है। अब इस एरो में हमारे पास क्या चीज़ें होती हैं, इसको आपने समझना है। आपने इस आदमी हो कोई भी चीज़ हो, उसकी इस वाली साइड को क्या समझना है, राइट वाली उसकी टांग या पाँव समझना है, ठीक है। हैंड का इस्तेमाल होता है, उसको हैंड समझना है, ठीक है। इस तरह से इसको हमने क्या बनना है, लेफ्ट वाली टांग समझना है, इसको ऐसे समझना है, ठीक है। क्योंकि देखें अगर मैं ऐसे हाथ रखता हूँ तो जो मेरा राइट वाला हिस्सा ये वाला एरो का ये वाला हिस्सा बन रहा है और ये वाला क्या बना है मेरे पास लेफ्ट वाला बन रहा है, जो कि यहाँ पर आपको नजर आ रहा है। इसलिए आपने एरो के थ्रू ही जो है ना इसको डिफाइन करना है, अपने हैंड का इस्तेमाल, पाँव का इस्तेमाल, क्योंकि वहाँ पर आप इंसान तो पूरा का पूरा नहीं बना सकते हैं, वहाँ पर तो बड़ा टाइम लग जाएगा, ठीक है। तो अब आपने करना क्या क्या है, आप सवाल को पढ़ते हैं दोबारा। A man was facing east, एक आदमी की शक्ल किसकी तरफ थी, ईस्ट की जानिब थी। ईस्ट का मतलब है इस जानिब थी, ठीक है। और फिर क्या हुआ, he took three paces of forward and turned right. उसने क्या किया है, ईस्ट की जानिब अब उसके फेस था इस तरह था, ठीक है। जब उसने तीन कदम भरे हैं भरे हैं, ठीक है, भरने के बाद क्या किया, राइट लिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर देखें कोई भी पॉइंट आप ड्रा कर सकते हैं, कहीं से भी शुरू कर सकते हैं। शुरू करने का मतलब क्या, सिर्फ आपने इस बीच वाले एरिया में शुरू करना है। ये वाला जो एरिया है ना, यहाँ से आप कहीं से भी शुरू कर सकते हैं, जहाँ से भी आप सवाल को जब स्टार्ट करना है, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना, इसको कहीं पर कहीं से भी शुरू कर सकते हैं। और आप क्या कह रहे थे, आप सवाल में देखते हैं, कि उसने तीन क्या लिए हैं, कदम लिए हैं, फिर टर्न राइट हुआ है। जब टर्न राइट हुआ है तो उसका मतलब क्या है, इसका राइट क्या बनता है, तीर के नीचे वाला हिस्सा बनता है। यहाँ से उसने क्या क्या टर्न किया है और फिर क्या किया है आगे टर्न करने के बाद and walked another two paces, उसने फिर दो कदम और भरे हैं। उसके बाद यहाँ पर टर्न राइट ऐसे हुआ था तो ऐसे उसने क्या किया है अपना, अगर लेफ्ट होगा तो ऊपर की जानब जाएगा और राइट हुआ तो नीचे की जानब आ रहा है, ठीक है। और इसी तरह से देन टर्न राइट अगेन, फिर दोबारा से उसने राइट लिया है, took three paces and turn backward, right दोबारा वहीं से लेगा तो हमारे पास राइट बन जाएगा ये वाला, ठीक है। और फिर क्या करता है, तीन पेसेस उसने और लिए हैं, तीन कदम और मतलब आगे लिए हैं, एंड टर्न्ड बैकवर्ड। अब वो क्या कर रहा है, पीछे की जानिब आ रहा है, बैकवर्ड। तो बैकवर्ड कैसे होगा, बैकवर्ड तो यहीं से आ सकता है ना, ऐसे बैकवर्ड। अब ये कोई भी इतनी मैंने मुश्किल बात नहीं की, अपने आप को जहन में रखना कि अगर मैं अपना साउथ की तरफ जा रहा हूँ, साउथ की तरफ, तो मेरा राइट कौन सा बनेगा, तो मैंने टर्न कैसे लेना है, ठीक है। तो अपने आप को यहाँ पर रख के आपने एरो बना के देना, अपने आप को रखना है, तो सवाल आपको समझ आएगा। अब हम सवाल जवाब में देना है, which direction was he last facing, कि वो आखिर में उसका फेस जो है ना कौन सी direction में था, कौन सी direction में आपको नजर आ रहा है, ये ईस्ट direction में आ रहा है, क्योंकि इसका जो है ना तीर इस तरफ जा रहा है, ठीक है, जब उसने बैकवर्ड किया अपने आप को, तो हमारे पास आंसर क्या रहेगा, आंसर हो जाएगा हमारे पास पहला पहला जो कि है ईस्ट। इस तरह से हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर दो हमारे पास है, a man walks five kilometre toward south and then turn to the right. After walking three kilometre he turns to the left and walk five kilometre. Now in which direction is he from the starting place. अब याद रखना, जब सवालात कुछ इस तरह के हैं जिसमें क्या हो न्यूमेरिकल वैल्यूज हों, जैसे कि पाँच किलोमीटर, तीन किलोमीटर, दो किलोमीटर, तो ऐसे सवालात में मैथ इस्तेमाल होती है। लेकिन एक और बात भी याद रखनी है कि आपका टाइम भी ज़ाया किया जैसे उसमें क्या होता है कि टाइम ज़ाया कैसे होगा, आपको जो है ना सिर्फ आपको घुमाने के लिए वहाँ पर ये इस तरह की वैल्यूज़ दी जाती हैं, तो उसका पता कैसे लगाना है, फ़ौरन आपने अपने ऑप्शन को देखना। जब इस तरह के सवाल आए तो पहले ऑप्शन को देखना है। इसमें दो तरह के सवाल आते हैं हमारे पास। अगर ऑप्शन में हमारे पास न्यूमेरिकल वैल्यूज़ हैं तब हम मैथ का इस्तेमाल करेंगे, पैथागोरस थ्योरम का इस्तेमाल करेंगे, वरना हमने कोई कैलकुलेशन नहीं करनी, सिर्फ आपको कंफ्यूज करने के लिए उसने दिए होंगे ताकि आप अपना टाइम ज़ाया करें। इसमें अगर हम देखते हैं तो वेस्ट, साउथ, ईस्ट, नॉर्थ, तो इसमें कोई भी मैथ के जो है ना हमें ऑप्शन नहीं मिल रहा है, तो इसका मतलब है जस्ट वो हमसे direction जानना चाह रहा है। अब उसने ये पाँच किलोमीटर, तीन किलोमीटर इसलिए दिए ताकि आप इसमें क्या हो जाएं, खो जाएं और इसको हल करना शुरू कर दें ताकि आपका अपना टाइम ज़ाया होती है। इसलिए इसमें ट्रिक इस्तेमाल की गई। तो इस तरह क्या करना है कि पहले ऑप्शन पर गौर करना है, अगर वहाँ पर मैथ है तब हम इसको हल करेंगे, वरना हम इसको फजूल समझेंगे। ये पाँच किलोमीटर, तीन किलोमीटर हमारे किसी काम के नहीं है। तो बिल्कुल ये उसने क्या किया है, टाइम ज़ाया करने के लिए हमें हमारे साथ क्या हम करेंगे इस सवाल को हल। A man walks five kilometre towards south, एक आदमी है जो साउथ की तरफ पाँच किलोमीटर चलता है। इसको आप बीच वाले लाइन से कहीं से भी शुरू कर सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं है जहाँ से भी कर, लेकिन बीच वाले लाइन से शुरू करना है। इसके बाद and then turn to right, उसने राइट लिया, उसके बाद आफ्टर वॉकिंग थ्री किलोमीटर उसने तीन किलोमीटर यहाँ पे ऐसे चला है, ठीक है। एंड टू द लेफ्ट, फिर उसने क्या लिया, लेफ्ट लिया, लेफ्ट लेगा तो फिर कुछ इस तरह से हो जाएगा क्योंकि लेफ्ट इसका ये बन रहा है, राइट दूसरा वैसा बन रहा है, ठीक है। उसके बाद फिर पाँच किलोमीटर फिर से उसने चलाया। Now in which direction is is from is he from the starting place. अब वो कह रहे हैं कि बताएं ये जो बंदा यहाँ पर आ पहुँचा है, अब ये कौन सी direction में, कहाँ से, स्टार्टिंग प्लेस से। स्टार्टिंग तो उसने यहाँ से शुरू किया था ना, तो ये कौन सी direction है, स्टार्टिंग प्लेस ये कौन सी direction बनती है, ये वाली बन रही है जो कि हमारे क्या है, साउथ ही है। तो हमारे पास आंसर क्या रहेगा, साउथ रहेगा, जो कि ऑप्शन नंबर टू हमें मिल जाता है। तो ये है हमारा ऑप्शन साउथ। इस तरह से अगला सवाल देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, Ali is 40 metre south west of Ahmed, if Mariam is 40 metre south east of Ahmed then Mariam is in which direction of Ali. अब यहाँ पर भी क्या है, ज़रा ऑप्शन पर गौर करें, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ ईस्ट और साउथ मिलता है। यहाँ पर भी क्या है कि हमें न्यूमेरिकल वैल्यूज़ नहीं मिल रही ऑप्शन में, तो यहाँ पर भी जस्ट हमसे क्या पूछा गया है, direction को पूछा गया। तो ये 40 मीटर उसने फिर आपको कंफ्यूज करने के लिए दे, तो आपने क्या करना है, 40 मीटर को इग्नोर करना है, हमने सिर्फ direction मालूम करनी है। अब इसमें हमारे पास तीन बंदे हैं, मरियम है, अली है और अहमद है। अब मैं मान लेता हूँ मिसाल के तौर पर अहमद यहाँ पर ठहरा हुआ है, मेरा एक मानना है अभी से, ठीक है, आप इसको ट्राई करेंगे। अब देखते हैं कि Ali is 40 metre south west, south west कहाँ पर है, ये वाला, ठीक है, क्योंकि साउथ यहाँ पर ठहरा हुआ है और वेस्ट यहाँ पर है। कौन है यहाँ पर, अली ठहरा हुआ है। हम यहाँ पर कौन है, अली है, 40 मीटर के फासले पर अहमद से। ये कौन सा है, यहाँ पर कौन है, अहमद है। अब आगे जो देखते हैं, आगे हमारे पास कहते हैं कि Mariam is 40 metre south east of Ahmed. अब मरियम कहाँ पर है, इसका साउथ ईस्ट कहाँ बनेगा, ये बनेगा ना साउथ ईस्ट। यहाँ पर कौन है, मरियम है यहाँ पर। अब बताना है then Mariam is in which direction of Ali, के मरियम अली की कौन सी direction में है। अब अली यहाँ पर ठहरा हुआ है तो मरियम इसकी कौन सी direction में है, ये वाली direction है जो कि कौन सी बनती है, ईस्ट वाली बनती है, ठीक है। तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, ईस्ट आएगा, जो कि हमें मिल जाता है ऑप्शन नंबर ए। तो ये बहुत ही सिंपल सा सवाल था, इसको हमने सॉल्व किया। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारे पास, if I stand on my head with my face pointing southward in which direction will my right hand point. अब इसमें क्या है कि बंदा जो है ना किस पे ठहरा हुआ है, आई स्टैंड ऑन हेड, अब वो सर पे ठहरा हुआ है, तो with my face pointing to south, south की तरफ उसी क्या है, इशारा है, उसका फेस है, ठीक है। In which direction will my right hand, ये बिल्कुल ऐसा ही है जो मैंने आपको पहले बताया था कि यार अगर बंदा उल्टा ठहर जाए तो क्या होगा, उसकी जो direction है, ये बिल्कुल बिल्कुल वहाँ पर यहाँ पर अप्लाई हो रहा है। अब ये बिल्कुल वैसे यहाँ पे ये बंदा जो है ना साउथ की तरफ ठहरा हुआ है इस तरह से, और इसका राइट हैंड हमें कहाँ पर नज़र आ रहा है, इसका राइट हैंड की direction क्या बनती है, ईस्ट बन रही है, ईस्ट बन रही है, इस साइड भी हमें राइट हैंड है क्योंकि ये सर के बल ठहरा हुआ है, ठीक है, तो ये उल्टा ठहरा हुआ था यहाँ पर। तो आंसर हमारा क्या रहेगा, ईस्ट की जानिब रहेगा, क्योंकि जब वो अपने सर के बल पर ठहरेगा, स्टैंड करेगा, तो तब उसका जो है ना हाथ जो है ना उलट हो जाएगा। तो हमारे पास आंसर क्या रहेगा, ईस्ट रहेगा। ये हमारे पास आंसर हुआ। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव हमारे पास है, the time on my watch is quarter to three, if the minute handed points to the north east in which direction does the hour hand point. अब देखना यह है कि यहाँ पर क्लॉक है, यहाँ पर हमारे पास वॉच है, ठीक है। अब वॉच हमारे पास उलट भी आ सकती है, तो वो हमने जो सुई होगी उसकी, जो हैंड होंगे उसके, उसके मुताबिक लगाना है जो हमें वो दे रहा है। अब उसका मतलब क्या है कहने का, वो कह रहा है कि हमारे पास एक तो उसने कहा है कि टाइम जो है ना क्या हो चुका है, on my watch is quarter to three के मतलब पौने तीन हो चुके हैं मेरे वॉच में। इफ़ द मिनट हैंडेड, जो मिनट वाली सुई है वो कहाँ पर है, पॉइंट टू नॉर्थ ईस्ट की जानिब है। अगर ये यहाँ पर मिसाल ये सुई है हमारे पास मिनट की, तो कौन सी जानिब है, नॉर्थ ईस्ट की जानिब है, तो हमारे पास क्या हो जाएगी, ये हमारे पास नॉर्थ ईस्ट ईस्ट बनता है इसका, ठीक है। In which direction does the hour hand point, तो वो कहता है कि जो घंटे वाली सुई है वो किस direction में है। अब उसमें यहाँ पर उसने क्या किया, घड़ी के साथ चेंजिंग किया, अब सीधी घड़ी नहीं दी हमारे पास। अब घड़ी तो एक्चुअल में ऐसे ही है ना, सीधी हमारे पास तो ऐसे बनती है, जो कि हमें मिल जाता है यहाँ पर, इसको यहाँ पर हमें मिलता है तीन मिलेगा, यहाँ का क्या बनेगा नौ मिलेगा, यहाँ मिलेगा बारह और यहाँ मिलेगा छः। तो ये इसकी सीधी घड़ी बनती है। लेकिन उसने क्या किया है, direction को चेंज कर दिया, पौने तीन वाली को क्या किया है, क्योंकि उसने जब ये बनेगा पौने तीन बनेगा तो इसने यहाँ पर क्या, वहाँ पर मिनट वाले सुई को क्या कर दिया, चेंज कर दिया। अब ये उलट हो गई घड़ी। एक्चुअल में क्या हो रहा है यहाँ पर कि तीन उसने यहाँ पर लिखा है और नौ यहाँ पर लिखा और उसके बाद बारह यहाँ पर लिखा और छः यहाँ पर, बिल्कुल इसको एंटी क्लॉक कर दिया है, ठीक है। अब ये हमें कैसे पता चला है, क्योंकि उसने क्या किया, यहाँ पर direction चेंज की है, नॉर्थ ईस्ट की तरफ मिनट वाले किया है, क्योंकि मिनट जो है ना तो पैंतालीस पर होना चाहिए, क्योंकि मिनट वाली सुई किस में होना चाहिए, फोर्टी फाइव पर। क्वार्टर तो तभी बनेगा ना, पौने तीन तभी बनेगा जब हमारी मिनट वाली सुई किस पे होगी, फोर्टी फाइव पर होगी। तो यहाँ पर हमारे पास अब हमने क्या करना है, देखना है कि और वाली हब कहाँ पर होगी, और कहाँ पर होगी, जब पौने तीन बजने वाले तो और वाली जाहिर सी बात है तीन के करीब करीब आ रही होगी हमारे पास सुई। तो हमारी जो direction बनेगी और वाले सुई की वो क्या बनेगी, वेस्ट और क्या बनेगी, साउथ बनेगी, जो कि हमें मिल जाता है साउथ वेस्ट, पहले नंबर पर ऑप्शन मौजूद है। इसने सिर्फ यहाँ पर घड़ी को उलट किया है, ठीक है। तो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड सवाल था, मैंने यहाँ पर इसलिए लिख दिया। क्वेश्चन नंबर छः हमारे पास है, Yasir started from his house and walk two miles north and then three miles west and finally six miles south, how far away from his house was he then. अब यहाँ पर क्या है कि यासिर है, यानी कि मैं खुद हूँ, मेरा नाम आ गया है, मेरी खुशकिस्मती समझे इसमें। अब इसको भी क्या है, इसमें ज़रा ऑप्शन देखें तो तीन माइल, चार माइल, पाँच माइल, इसमें अब न्यूमेरिकल वैल्यूज़ आ रही हैं, तो हमें क्या करना होगा, मैथ को इस्तेमाल करना पड़ेगा यहाँ पर। तो अब क्या करेंगे, पहले पहले हम इसकी direction मालूम करेंगे, उसके बाद हम मैथ का लॉजिक लगाएंगे यहाँ पर। Yasir started from his house, अब मैंने अपने घर से जो है वॉक करना शुरू किया है, and walk two miles north, मैं नॉर्थ की तरफ चला गया। मिसाल के तरफ मैं घर यहाँ से शुरू कर रहा हूँ अपना, मैंने तो स्टार्टिंग पॉइंट आप कोई भी लगा सकते हैं, इसमें कोई इश्यू भी नहीं है, ठीक है, लेकिन बीच वाले लाइन पर होना चाहिए।
और यहाँ से मैंने क्या किया, दो माइल नॉर्थ की तरफ चला गया। उसके बाद फिर मैंने क्या किया, देन थ्री माइल वेस्ट, फिर मैं क्या यहाँ से फिर क्या किया, तीन माइल, मैं तीन मील कहाँ चला गया, वेस्ट की जानब चला गया हूँ। उसके बाद and finally six mile south, फिर यहाँ से मैंने साउथ की direction पकड़ी और छः माइल्स मैं यहाँ पर आ गया हूँ, ठीक है। How far away from his house was he then, अब बताएं कि वो अपने घर से कितनी दूरी पर है, ठीक है। तो अब हमने यहाँ पर बताना है कि कितने मील हम उससे दूर हैं। अब यहाँ पर एक चीज़ याद रखनी है कि जब भी आप इसको ड्रा करो तो साथ साथ में इसके जो है ना आप लिखते भी आएँ कि पहले पहले यहाँ से वो दो मील चला गया, उसके बाद फिर यहाँ से तीन चले गए, यहाँ से फिर क्या हुआ छः मील हमने सफ़र किया। अब हमने बताना है कि यहाँ से यहाँ तक कितना सफ़र बनता है। तो इसके लिए आपने क्या करना है, पैथागोरस थ्योरम लगाना है। पैथागोरस थ्योरम कब लगता है, जब हमारे पास मुसल्लस बन रही हो, ट्राई एंगल बन रही हो, तो आपने अपनी ट्राई एंगल फाइंड करनी है, उसमें बेस को फाइंड करना है, अपना परपेंडिकुलर को फाइंड करना है और फिर हाइपोटेनस को हमने वैसे निकाल लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर मुसल्लस कौन सी बन रही है, इसको ज़रा गौर से देखें। मुसल्लस यहाँ पर जो बन रही है हमारे पास वो कुछ चेत वाली बन रही है। ये ये देख सकते हैं आप, एक ये वाला हिस्सा और एक ये वाला हिस्सा और एक ये वाला। मुसल्लस कौन सी बन रही है, ये इस तरह से, ठीक है। तो अब हमने क्या करना है, यहाँ पर कौन सा फासला फाइंड करना है, ये वाला फाइंड करना है जो कि उसने कहा है कि ये अपने घर से कितनी दूरी पर है, ठीक है। अब उसके लिए हमारे पास बेस होना चाहिए परपेंडिकुलर या उसके बाद हाइपोटेनस होना चाहिए। अब यहाँ पर एक बात आपको समझ आ रही होगी, मैं इसको दोबारा से ड्रा कर देता हूँ ताकि ये सीधी सीधी आपको नज़र आए। तो ये हमारे पास मुसल्लस यहाँ पर दोबारा से ड्रा की है और यहाँ पर आप देख सकते हैं अब कि हमें एक तो बेस चाहिए। बेस कहाँ पर होगी, हमारी बेस बनेगी यहाँ पर, ठीक है। तो बेस हमारे पास यहाँ पर क्या बनती है, अगर गौर से देखें तो ये जो है ना ये इसके इक्वल है बिल्कुल। तो ये भी जाहिर सी बात है, ये लाइन भी इसके क्या होगी इक्वल, तो हमारे पास बेस आ गई है तीन, ठीक है। अब हमें चाहिए यहाँ पर अपना अमूद चाहिए, यानी कि परपेंडिकुलर चाहिए। परपेंडिकुलर का हम कैसे पता लगाएंगे, इसका ट्रिक ये होता है कि आप गौर से देखें यहाँ तक का एरिया तो जाहिर सी बात है इस, इसके इसके बराबर है, इसके बराबर है। ये कितना है हमारे पास, दो है, तो दो ये है, यहाँ तक दो है, तो ये टोटल कितना है हमारे पास, छः है। अगर मैं छः में से दो को क्या करता हूँ, माइनस करता हूँ, बाकी कितना बनता है, चार बनता है, क्योंकि यहाँ तक दो है, जाहिर सी बात है आगे चार ही होगा क्योंकि छः है ना टोटल। तो हमारे पास ये क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। अब हमने ये वाला मालूम करना है जिसको हम क्या कहते हैं, हाइपोटेनियस कहते हैं। हम यहाँ पर क्या लगाएंगे, पैथागोरस थ्योरम लगाएंगे यहाँ पर। तो आपने इसको कंफ्यूज नहीं होना कि हम अमूद कैसे निकालेंगे, बिल्कुल सेम तरीका उसको सामने वाले में से इसको माइनस कर देना है, यानी कि छः को हमने क्या किया, दो के साथ माइनस किया तो हमारे पास चार आ गया। तो ये हमारा ये वाला एरिया क्या बन गया, चार। अब इसको मुसल्लस को मैं यहाँ पर दोबारा लिखता हूँ, ये वाला चार बनता है, ये तीन बनता है, और ये हमने क्या करना है, फाइंड करना है। ये मुसल्लस यहाँ से उठा के मैंने बाहर लिख किया। वैसे बेहतर तरीका है इसको बाहर लिख लिया करें ताकि आपको अच्छी तरह से समझ आने आ जाए यहाँ पर। अब हम यहाँ पर क्या लगाएंगे, पैथागोरस थ्योरम लगाएंगे। उसमें क्या था हमारे पास फार्मूला आपको याद होगा, जिसमें हमारे पास क्या था कि हाइपोटेनियस का स्क्वायर इज इक्वल टू किसके स्क्वायर के था, परपेंडिकुलर का स्क्वायर, और फिर किसका स्क्वायर था, परपेंडिकुलर और बेस का स्क्वायर।
तो इसको मैंने डायरेक्ट लिखा, यहाँ पर हाइपोटेनस का स्क्वायर हमारे पास है नहीं, क्योंकि हाइपोटेनस हमने खुद मालूम करना है, ये वाला एरिया तो हमने मालूम करना है। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, आगे देखेंगे, ये हमारे पास है परपेंडिकुलर कितना बन रहा है, हमारे पास चार बन रहा है, तो चार का स्क्वायर क्या हो जाएगा, यहाँ पर चलो डायरेक्ट नहीं लिखते, चार का स्क्वायर और यहाँ पर बेस क्या है हमारे पास तीन है, तो ये क्या बन जाएगी तीन का स्क्वायर। अब इसको मैं थोड़ा सा और हल करता हूँ, चार का स्क्वायर सोलह होता है और तीन का स्क्वायर क्या होता है, नौ होता है, और ये हो जाएगा हमारे पास एच स्क्वायर, वैसे ही आ रहा है, ठीक है। अब क्या करना है इसको, अब मज़ीद इसको हल करना पड़ेगा क्योंकि हमने न्यूमेरिकल वैल्यूज़ पूरी निकालनी है। अब यहाँ पर इसको मैं दोबारा लिख देता हूँ, चलो ये हो गया हमारे पास एच का स्क्वायर, और ये सोलह और नौ कितने हो जाएंगे हमारे पास, जमा करेंगे ये बन जाएगा पच्चीस, ठीक है। अब हमने मालूम क्या करना है, सिर्फ हाइपोटेनस को मालूम करना है, एच को मालूम करना है, लेकिन हमारे पास एच स्क्वायर आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, एच स्क्वायर को ख़त्म करने के लिए फिर तरीका होता है उसका जज़र ले लें। जज़र लेंगे जब हम इसका, तो इधर भी क्या लेना पड़ेगा, जज़र लेना, दोनों तरफ जज़र लेना पड़ेगा, एक तरफ नहीं ले सकते, ठीक है। तो जज़र मुरब्बा क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ पर पच्चीस का जज़र क्या आता है हमारे पास, पाँच आता है, तो आंसर क्या आएगा, पाँच। तो यहाँ मतलब यह है कि यहाँ से लेकर यहाँ तक का फासला जो था वो क्या था हमारे पास, पाँच था। इस तरह से हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, पाँच। क्वेश्चन नंबर सेवन है, a man travel seven miles eastward then turns right and travel three miles and further turn turns right again and travel eleven miles, how far is from the starting point. अब इसमें भी क्या है, न्यूमेरिकल वैल्यूज ऑप्शन में आ रही है, तो हमने यहाँ पर क्या करना होगा, मैथ का इस्तेमाल करना होगा, पैथागोरियन थ्योरम का इस्तेमाल करना होगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, a man travel seven miles eastward, east की तरफ आ रहा है, ठीक है। मिसाल के तौर पर आदमी यहाँ से उसने ट्रैवल करना शुरू किया है, तो कितने यहाँ पर आ गया, सात मील यहाँ से हुआ, ठीक है। And turns right and travel three mile, यहाँ से उसने राइट लिया और यहाँ से क्या किया उसने तीन मीटर यहाँ तीन मील क्या कर दिया और सफ़र तय किया। अब ये लकीरें जो है ना, आप इसका अपने अंदाजे के मुताबिक लगा लेना, ये नहीं है कि आपने सात मील पूरी लगानी है, तो तीन माइल की थोड़ी सी उससे छोटी होनी चाहिए सात माइल से, अगर तीन से छोटी हो जाए दो तो वो थोड़ी सी छोटी हो जाएगी, ठीक है, इस तरह लगानी। And further turn right again and travel eleven miles, अब उसने दोबारा यहाँ से राइट लिया और कितना किया आपकी बार अलेवन किया, तो थोड़ी सी बड़ी कर देंगे, सात से बड़ी होनी चाहिए, ठीक है। एंड उसके बाद है how far is he from the starting point, वो बिल्कुल वही वाला सवाल है पीछे वाला। अब बताना है कि यहाँ से लेकर वो यहाँ तक कितने फासले पर मौजूद है। तो इसके हम क्या करेंगे, ट्राई एंगल फाइंड करेंगे, लेकिन इसके अपने वैल्यू लिख देते हैं पहले पहले। यहाँ पर उसने क्या किया, सात अपना सात नहीं, हाँ सेवन माइल को ट्रैवल किया, उसके बाद turn right and travel three miles, तो यहाँ पर उसने तीन माइल्स फिर लिया, उसके बाद अगेन अलेवन माइल्स, तो ये हमारे पास कितने बनते हैं, अलेवन माइल्स बनते हैं। अब हमने क्या करना है, इसका आंसर निकालना है। अब हमें ट्राई एंगल बनानी पड़ेगी। ट्राई एंगल कैसे बनेगी, ट्राई एंगल कहाँ पे बनती नज़र आ रही है, आप जहाँ पे गौर करते हैं ये इसको देखें ज़रा, ये और यहाँ से और यहाँ से हमारे पास क्या बन रही है, ट्राई एंगल बन रही है। अब हमने क्या करना है, इसका बेस लिखना है, इसका परपेंडिकुलर लिखना है और हाइपोटेनस हमने मालूम करना है, क्योंकि ये हाइपोटेनस जो है ना तिरछी लाइन जो है वो हमें मालूम करनी है। अब यहाँ पर बेस अगर देखते हैं हमारे पास, पहले परपेंडिकुलर देखें, ये हमारे पास क्या है, तीन है, तो ये लाइन भी क्या है, इसके इक्वल है, बराबर आ रही है, ठीक है। तो ये भी जाहिर सी बात है तीन, तीन किलोमीटर के, तीन मीटर की हमारे पास होगी, तीन किलोमीटर है, माइल्स हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास कितनी होगी, तीन माइल्स की होगी, ये भी तीन माइल के, ठीक है। उसके बाद हमने देखना है बेस को, बेस हमारे यहाँ बनती है। अब यहाँ बेस का कैसे पता चलेगा, वही तरीका देखें, यहाँ से लेकर ये यहाँ तक कितनी है, ग्यारह है, ठीक है। लेकिन और हमें यहाँ पता है कि ये जो है ना सात है, यहाँ तक, यहाँ तक कितनी बनती है, सात बनती है। तो आगे हम क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, जाहिर सी बात है, ये अगर ये ग्यारह है तो ये सात है, ठीक है। तो ग्यारह में से हम क्या करेंगे, सात को क्या कर देंगे माइनस, तो क्या बच जाएगा चार। तो ये जो बाकी हिस्सा है यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना बन जाएगा, चार बनता है, ठीक है। तो बेस भी आ गया हमारे पास और परपेंडिकुलर भी आ गया है, तो हम इसको क्या करेंगे, यहाँ पर हाइपोटेनस हमने क्या करना है, मालूम करना है। तो हम इस पर फार्मूला पुट कर देंगे जो कि है पैथागोरस थ्योरम वाला मसला है, फीसागोरस जिसे हम बोलते हैं उर्दू में। फार्मूला आपको ज़हन नशी हो चुका होगा, वो क्या था फार्मूला हमारे पास कि हाइपोटेनस का स्क्वायर। अब मैं इसको डायरेक्ट लिखूंगा, पहले मैंने हमें बता दिया, तो आपने क्या करना है इसको खुद हाइपोटेनस का स्क्वायर, उसके बाद हमारे पास परपेंडिकुलर का स्क्वायर और फिर क्या था बेस का स्क्वायर, ठीक है। अब हाइपोटेनस हमारे पास क्या बन रही है, हाइपोटेनस तो है नहीं, ठीक है, तो ये वैसे का वैसा आएगा। और हमारे पास परपेंडिकुलर क्या बनता है, तीन बनता है, और बेस हमारे पास क्या बनती है, चार का स्क्वायर। तीन का स्क्वायर कितना होता है, नौ का नौ होता है, और चार का स्क्वायर क्या होता है, सोलह होता है। तो नौ और सोलह कितने के पच्चीस हो जाएंगे। यहाँ पर क्या आ रहा है, एच का स्क्वायर आ रहा है, लेकिन स्क्वायर नहीं आना चाहिए, तो क्या लेंगे, जज़र लेंगे, और ये पच्चीस का भी क्या ले लेंगे, जज़र ले लेंगे। जज़र मुरब्बा क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, और पच्चीस का जज़र क्या निकलता है, पाँच निकलता है, जज़र मुरब्बा कैंसिल, ठीक है। तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, पाँच आएगा, जो कि यहाँ पर हमें मिल रहा है। तो आंसर हमारे पास हो जाएगा पाँच माइल्स, जो कि यहाँ पर है। इसके बाद देते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, a boy walks nine kilometre due east and then बारह kilometre due south, how far is he from the starting point. अब यहाँ पर भी न्यूमेरिकल वैल्यूज हैं, हमें इसको हल करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम करेंगे पहले इसकी direction को ड्रा। तो direction ड्रा यहाँ पर कैसे होगी, यहाँ पर देख सकते हैं, a boy walks nine kilometre due east, east की जानिब एक आदमी बॉय ने क्या किया है, वॉक करना शुरू किया है। तो इसको भी हम जो है ना इधर लाइन से भी शुरू कर सकते हैं, अगर हम इस साइड पे लेके जा रहे हो एरो को, लाजमी नहीं कि बीच वाले से। जब ऊपर नीचे आ रहे हैं तो क्या करना है, आपने इस बीच वाले लाइन को यूज़ करना है। अगर आप साइड्स पर जा रहे हैं तो आपने क्या करना है, इसकी जो, जो लाइन हमारे पास ऐसे आ रही है नॉर्थ ईस्ट वाली, इस इधर से शुरू करना है, ठीक है। अब अब boy walks nine kilometre due east, east की जानिब उसने नौ किलोमीटर सफ़र किया है, एंड then बारह किलोमीटर ड्यू साउथ, अब उसने यहाँ पर क्या किया है, यहाँ से लेकर यहाँ तक बारह किलोमीटर का सफ़र किया। How far is he from the starting point, अब हमने बताना यह है कि वो अपने स्टार्टिंग पॉइंट से कितनी दूरी पर है। स्टार्टिंग पॉइंट कौन सा था, ये वाला था, ठीक है, और यहाँ से वो कितने फासले पर है। तो ये हमारे पास सीधी सीधी यहाँ पर हमने मुसल्लस बन गई है। हमारे पास यहाँ पे कुछ भी लॉजिक नहीं लगाना, यहाँ पर बनी बनाई चीज़ हमें मिल गई है। यहाँ पे उसने 9 किलोमीटर तक, यहाँ पे क्या कहता है 12 किलोमीटर, हमने मालूम करना है इसको। ये क्या है हमारे पास हाइपोटेनियस बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हो जाएगा एच का स्क्वायर, फार्मूला पुट कर देंगे मसला फिथागोरस वाला, पैथागोरस थ्योरम, ठीक है। और यहाँ पर क्या हो जाएगा, मैं परपेंडिकुलर का स्क्वायर और फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा बेस का स्क्वायर। तो ये हमारे पास नहीं है, इसको हम वैसे का वैसे लेंगे। परपेंडिकुलर का स्क्वायर, परपेंडिकुलर हमारे पास क्या आ रहा है यहाँ पर, ये है बारह, ठीक है। तो ये हो जाएगा बारह का स्क्वायर और बेस हमारे पास क्या है नौ है, तो ये हो जाएगी नौ का स्क्वायर। बारह का स्क्वायर क्या बनता है एक सौ चवालीस बनता है, और नौ का स्क्वायर क्या बनता है एटी वन बनता है। और ये क्या आ रहा है एच का स्क्वायर वैसे का, ये हमने फाइंड करना है तो ये वैसे का वैसा रहेगा। तो इसको हम मिला के करेंगे तो ये तकरीबन बनता है दो सौ पच्चीस बन जाता है एच का स्क्वायर, और ये कितना बन जाएगा दो सौ पच्चीस हमारे पास आ जाएगा। और दो सौ पच्चीस फिर हम क्या कर लेंगे, इसका जज़र लेंगे क्योंकि एच स्क्वायर नहीं चाहिए हमें, हम सिर्फ एच जज़र बराबर क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा। तो ये बन जाएगा हमारे पास दो सौ पच्चीस का जज़र होता है पंद्रह, तो आंसर क्या आएगा हमारे पास पंद्रह, जो कि हमें मिल रहा है यहाँ पर। बिल्कुल सेम कंसेप्ट है, कोई भी मुश्किल वाली बात नहीं है। स्क्वायर लगाने हैं, उसके बाद जज़र ले लेना है उनको जमा करने के बाद, और इसका जो एच का होता है उसको जज़र को करना है, मुरब्बे के साथ काट देना है, स्क्वायर के साथ काट देना है और वहाँ पर अपना जज़र निकाल लेना है उसका। तो इसी तरह से हमारे पास अगला सवाल देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारे पास है, a man travels one mile due east then five miles due south. तो ये न्यूमेरिकल वैल्यूज हम डायरेक्ट सॉल्व करते हैं। एक आदमी क्या करता है, एक मील चलता है किसकी जानिब, ईस्ट की जानिब। उसने यहाँ से एक मील पकड़ा ईस्ट की जानिब, ठीक है। उसके बाद फिर क्या किया उसने, फाइव मील ड्यू साउथ। अब ये साउथ की जानिब आ रहा है तो मतलब साउथ तो यहाँ पर बनता है, पाँच मील उसने यहाँ से तय कर लिए हैं। And then two miles due east, फिर दोबारा ईस्ट की जानिब उसने क्या किया, दो मील तय कर लिए हैं। इसी तरह से आगे है and east and finally nine miles, तो यहाँ पर क्या किया है नौ मील फिर उसने पकड़े और चला गया किसकी तरफ, नॉर्थ की जानिब चला गया है। अब उसने कहा कि बताएं इसका स्टार्टिंग पॉइंट से इसका कितना फासला है, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक का फासला हमने क्या करना है, फाइंड करना है। अब इसमें मुसल्लस, अब यहाँ पे इसके ज़रा न्यूमेरिकल वैल्यूज़ लिख लेते हैं। ये हमारे पास क्या बनता है, एक बनता है, ठीक है। ये हमारा एक मील उसने तय किया था, फिर उसके बाद इसने किसको पाँच मील तय किया था, ये वाला, ठीक है। और इसी तरह से फिर उसने यहाँ से इसको कितना दो मील किया और यहाँ से ये पूरा का पूरा कितना है, नौ मील का है। ये उसने सवाल में लिखे हुए हैं, ठीक है, अपनी तरफ से नहीं लिखे मैंने। तो अब जो है ना हमने देखना है कि मुसल्लस कहाँ पे बन रही है, यानी कि ट्राई एंगल कहाँ पे बन रही है। तो ट्राई एंगल हमें हमारे पास जो बनती है वो कुछ बनती है यहाँ पर।
ये देख सकते हैं हमारे पास ये वाली ट्राइंगल बन गई यहाँ पर इस तरह से, फिर इधर से और फिर इधर से। यहाँ पर हमने क्या करना है, अब बेस को मालूम करना है, परपेंडिकुलर को मालूम करना है और हाइपोटेनस हमें मालूम करना है, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा। बट यहाँ पे थोड़ी सी गड़बड़ ये है कि बेस जो हमारे पास है दो हिस्से में डिवाइड है। यहाँ पर अगर बेस को आप देखें तो दो हिस्से कौन से बनते हैं बेस के, यहाँ पर एक तो है ये वाली, एक जो है ये वाली, जो कि हमारे पास क्या है एक मील की बन रही है। उसके बाद फिर आगे हमने चेक करना है अब ये कितनी है, यहाँ से एक मील यहाँ तक है और ये देखें इसका ये जो इक्वल है इसके बिल्कुल ये इसके इक्वल आ रही है ये वाला हिस्सा, ठीक है। तो ये कितना है, दो है हमारे पास, तो दो और एक कितने बन जाएंगे, तीन बन जाएंगे। तो मैं इसको दोबारा यहाँ पर ड्रा कर लेता हूँ इसी सलस को इस तरह से, ठीक है। तो ये हमारे पास कितनी है समझ लें, दो और एक कितने बन जाएंगे, तीन माइल यहाँ पर है, ठीक है। और इसी तरह से हमारे पास आगे जो आ रहा है वो ये है कि बेस हो गया, परपेंडिकुलर हमारा कौन सा बनता है, ये वाला बनता है। परपेंडिकुलर में भी क्या मसला है कि परपेंडिकुलर ये पूरी लाइन हमारे पास कितने की है, नौ की है, ठीक है। और इसके बिल्कुल सामने जो है मुकाबले में इसे कौन ठहरा हुआ है, पाँच ठहरा हुआ है। अब पाँच में से अगर क्या चला है, नौ में से पाँच चले जाएँ कितने बनते हैं हमारे पास, चार बनते हैं। तो मतलब ये है कि यहाँ तक पाँच है और यहाँ तक कितने बाकी बचते हैं, चार बचते हैं। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। और इसी तरह से ये क्या बन जाएगा हमारे पास, चार बन जाएगा। मुसल्लस को मैं यहाँ पर दोबारा ड्रा कर देता हूँ, ठीक है। तो ये हमारे पास चार बनता है। क्यों बनता है, क्योंकि यहाँ से लेकर यहाँ तक ये टोटल नौ है, तो ये पाँच इसके मुकाबले में है, तो पाँच इसमें से क्या करेंगे, माइनस करेंगे, तो यहाँ पर ये हिस्सा कट जाएगा, बाकी कितने बच जाएंगे, चार बच जाएंगे। अब दोनों चीज़ें हमारे पास आ चुकी हैं, हमने मालूम करना है हाइपोटेनियस को, जो कि हमारा यहाँ पर था, इसको हम करेंगे पाइथागोरस थ्योरम के ज़रिए हम इस मुसल्लस को यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब लगा देंगे यहाँ पर हम अपना पाइथागोरस थ्योरम, जो कि हमें क्या कहता है कि एच का स्क्वायर और उसके बाद परपेंडिकुलर का स्क्वायर और बेस का स्क्वायर, इस तरह से, ठीक है। अब यहाँ पे हम कीमतें दर्ज करेंगे, एच हमारे पास है ही नहीं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर परपेंडिकुलर हमारे पास कितना है, चार है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, चार आ जाएगा, चार का स्क्वायर, और बेस हमारे पास कितनी है, तीन है, तो तीन का भी क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। अब इसको मैं यहाँ पर थोड़ा लिखता हूँ, ये हो जाएगा एच का स्क्वायर, चार का स्क्वायर कितना बनता है, सोलह बनता है, तो ये हो जाएगा सोलह, और तीन का स्क्वायर क्या बनता है, नौ बनता है। तो सोलह और नौ कितने होते हैं, पच्चीस होते हैं। ये क्या हो जाएगा, एच का स्क्वायर। स्क्वायर हमारे पास नहीं होना चाहिए, मुरब्बा नहीं होना चाहिए, तो सिंपल करने के लिए क्या करेंगे, इसका क्या लेंगे, जज़र लेंगे। यहाँ पर भी क्या लेना पड़ेगा, फिर जज़र लेना पड़ेगा। जज़र मुरब्बा क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो ये हमारे पास क्या आंसर आ जाएगा, h is equal to hypotenuse is equal to पाँच, क्योंकि पच्चीस का जज़र क्या होता है, पाँच होता है। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना, जब भी स्क्वायर आ जाए तो उसको ख़त्म करने का क्या लेना पड़ता है, जज़र लेना पड़ता है। तो हमारे पास आंसर क्या होगा, पाँच। तो ये आना हमारे पास आंसर बन रहा है यहाँ पर, ये वाला आंसर हुआ हमारा पाँच।
क्वेश्चन नंबर टेन हमारे पास है A and B start walking from the same point. अब ए और बी हैं, दोनों क्या करते हैं, एक पॉइंट से वॉक करना शुरू करते हैं। उसमें क्या होता है, ए गोज नॉर्थ, ए यहाँ पर क्या करता है, नॉर्थ की जानिब जाता है। कितने किलोमीटर चला जाता है, north three and covers three kilometre, और तीन किलोमीटर क्या करता है, फासला तय कर लेता है। उसके बाद टर्न्स राइट और राइट लेता है और चार किलोमीटर तय करता है। यहाँ से उसने राइट लिया और यहाँ पे क्या कर लिया, चार किलोमीटर तय कर लिया। फिर क्या होता है, बी गोज वेस्ट। अब बी क्या करता है, यहाँ से वेस्ट की जानिब जाता है और क्या करता है, पाँच किलोमीटर का फासला तय कर लेता, covers five kilometre, then turns right and covers three kilometre. फिर क्या करता है, यहाँ से राइट लेता है और तीन किलोमीटर का फासला ये भी तय कर लेता है उसके इक्वल, ठीक है। अब वो कह रहा है कि how far apart they are from each other. वो उसका कहने का मतलब ये है कि अब बताएं कि वो जो है ना एक दूसरे से कितने फासले पर मौजूद हैं। अब क्या मतलब है उसका, उसका मतलब ये है कि ये जो है ना यहाँ से लेकर यहाँ तक फासला इसका कितना बनता है हमारे पास। तो इसके लिए भी हम क्या करेंगे, पैथागोरस का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इसे एक और आपको यहाँ पर सवाल बता दूँ कि जिसने क्या किया, यहाँ पर इसको थोड़ी सी न्यूमेरिकल वैल्यूज़ पर लिख देते हैं जिसने फासला तय किया था इन्होंने। ए ने क्या किया था, पहले पहले नॉर्थ की तरफ चला गया था, कितना फासला तय किया था, तीन किलोमीटर तय किया था। उसके बाद राइट लिया था, उसके बाद उसने क्या किया था, चार किलोमीटर का फासला तय किया था। और बी ने क्या कहते हैं, यहाँ पर पाँच का फासला तय किया, फिर उसने क्या किया, तीन का फासला तय किया। अब इसको ज़रा गौर से देखें, हमने फासला मालूम करना है यहाँ से लेकर यहाँ तक का, यहाँ से लेकर यहाँ पर पैथागोरस के लगाने की ज़रूरत नहीं है। बाज़ औक़ात सवाल सिंपल भी आ जाएंगे जिसमें आपको जो है ना मसला फ़ीसागोरस यानी कि पैथागोरियन थ्योरम लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, फार्मूला ज़रूरत नहीं पड़ेगा। थोड़ा सा सवाल आपने अपने अकल का इस्तेमाल भी करना है, वो ये है कि तीन और तीन तो आपस में क्या है, इक्वल आ रहे हैं, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर क्या है कि यहाँ से लेकर यहाँ तक का फासला कितना है, जो कि इसके इक्वल है, कितना है, पाँच बनता है। और आगे कितना बन रहा है, चार बन रहा है टोटल, क्योंकि चार बनता है ना, उसने फासला ही चार किलोमीटर तय किया था यहाँ से, तो मतलब है ये यहाँ पर पाँच है और इसमें अगर हम ये वाला जमा कर दें चार, तो ये टोटल कितना बन जाएगा, नौ बन जाएगा। क्योंकि टोटल फासला हमारे पास यहाँ से यहाँ तक मालूम जो करना था वो कितना बनता है, नौ किलोमीटर बनता है। तो आंसर हमारे पास क्या आएगा, नौ आएगा। इसमें हमने फार्मूला नहीं लगाना, इसमें हम थोड़ा सा दिमाग इस्तेमाल करना। वो ये था कि ये जो हमारे पास इस तरह से बन रहा था और हमने फासला मालूम करना था यहाँ तक, यहाँ से लेकर जो कि उसका पॉइंट था, मिसाल के तौर पर उसका पॉइंट यहाँ पर था, ठीक है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक का फासला था, ये हमारे पास कितना चार है और ये हमारे पास पाँच था, तो ये किसको हो जाएगा, पाँच के ये पाँच और चार को हम क्या कर देंगे, जमा कर देंगे, तो आंसर क्या आ जाएगा, नौ। तो दोनों तरीके से आप कर सकते हैं। तो हमारे पास आंसर क्या रहेगा, नौ किलोमीटर। इसी के साथ हमारे MCQs हो गए हैं ख़त्म। तो इंशाल्लाह मिलते हैं अपने अगले लेक्चर में, जो कि है हमारा नॉन वर्बल का सबसे इम्पोर्टेंट है, क्योंकि उसकी MCQs ज़्यादा आती हैं और उसकी एक वीडियो काफ़ी है। उसी एक वीडियो में आपको मैं तमाम कंसेप्ट क्लियर करा दूंगा।